नमस्कार, जी कैपिटल में आपका स्वागत है। आज है चार मई और आप लोगों के लिए एक नई वीडियो। आज बात करेंगे उड़ती हुई कंपनी के उड़ते हुए share price वाले SpiceJet लिमिटेड के बारे में। तो बने रहिए वीडियो में अंत तक। फ्रेंड्स, सबसे पहले इस कंपनी के रिटर्न की स्थिति को देखें तो आज इस कंपनी ने लगभग पाँच परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न के साथ अपर सर्किट लगाया था। और अगर एक वीक की बात करें तो एक वीक में इसने लगभग चार परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है और एक महीने की बात करें तो लगभग चार परसेंट का ही पॉजिटिव रिटर्न है। और एक साल में अगर बात करें तो एक साल में आज ये लगभग अपने निवेशकों के 68 परसेंट पैसे कम कर दिए हैं, या यह माने तो नए निवेशकों को लगभग अड़सठ परसेंट सस्ते पर मिल रहा है। तो फ्रेंड्स, इसके पीयर कंपनियों के साथ इसके रिटर्न की अगर एक साल की तुलना की जाए तो यहाँ देखेंगे इंटर ग्लोब एविएशन लिमिटेड ने लगभग चौंतीस परसेंट का निगेटिव रिटर्न दिया है, जेट एयरवेज ने जहाँ इक्यावन परसेंट का निगेटिव रिटर्न दिया है, वहीं इस कंपनी ने भी अपने निवेशकों को लगभग अड़सठ परसेंट का निगेटिव रिटर्न दिया है। तो फ्रेंड्स, अगर आज हमने इसमें निवेश किया तो इसमें हमारे निवेशित मनी का आने वाले दिनों में क्या ग्रोथ होगा, क्या डी ग्रोथ होगा, उसको देखने के लिए एक बार फोरकास्टिंग देख लेते हैं। तो एक बार डिटेल जब फोरकास्टिंग देखते हैं तो यहाँ यह देखते हैं कि जो हमारी निवेशित मनी है आज के रेट में छियालीस रुपये पचासी पैसे, उसको अगर बेसलाइन मान लिया जाए तो वहाँ से हो सकता है कि ये अभी 29.56 परसेंट का और करेक्शन हो जाए और इसकी वैल्यू नीचे चली जाए। और यह भी हो सकता है कि आने वाले दिनों में कोविड का असर खत्म हो जाए और पूरी दुनिया में उड्डयन का काम फिर पूरे जोर शोर से शुरू हो जाए और इसमें इसकी ग्रोथ जो है वो लगभग 200 परसेंट तक की हो जाए। और दोनों परिस्थितियां नहीं बनती हैं, बीच की परिस्थिति बनती है, तो जो रिसर्च टीम है फोरकास्टिंग की वो कहती है कि हो सकता है कि इसमें 43 परसेंट की ग्रोथ हो जाए। तो इसमें अगर रुपीस में कैलकुलेट करें इसे तो हमारे जो सैंतालीस रुपये आज निवेशित होंगे वो हो सकता है कि अगले एक साल के अंदर घट करके तैंतीस रुपये हो जाएं, या यह हो सकता है कि यहाँ से इसमें ग्रोथ होकर के वो एक सौ चालीस रुपये हो जाए, या मीडियन जो दोनों का आता है वह लगभग सड़सठ रुपये का निकल के आता है। तो हो सकता है कि हमारी जो छियालीस या सैंतालीस रुपये का निवेश है उसमें मात्र तैंतालीस परसेंट का ही ग्रोथ हो और इसकी प्राइस सड़सठ रुपये हो जाए। तो फ्रेंड्स, जो भी आप निवेश करेंगे इन सारे फोरकास्टिंग के रेट्स और उसके होने वाले इम्पैक्ट को एनालाइज करके ही निवेश करेंगे। अब फ्रेंड्स, इस कंपनी के अगर मार्केट कैप की बात करें तो मार्केट कैप हो गई है 2815 करोड़ और इसकी जो बावन सप्ताह की उच्चतम और निम्नतम दर है वो है एक सौ बावन रुपये साठ पैसे और तीस रुपये पैंसठ पैसे। तो पिछले दिनों ये तीस रुपये पैंसठ पैसे पर ट्रेड कर रही थी, जहां से अब अच्छी ग्रोथ लेकर के अब लगभग छियालीस और सैंतालीस रुपये के आसपास आई है। फ्रेंड्स, अब इसके कारोबार की स्थिति को देखने के लिए एक बार एनएसई की वेबसाइट पर आ गए तो यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ अगर इसके ऑर्डर बुक को देखें तो आप ये देख रहे हैं कि अभी भी बाइंग क्वांटिटी चार लाख बारह हजार सात सौ चौंसठ शेयर्स की लगी हुई है, जबकि सेलिंग क्वांटिटी बिल्कुल नील है। अब फ्रेंड्स, इसके अगर ट्रेडेड वॉल्यूम के साथ साथ इसके डिलीवरी और डिलीवरी परसेंट को देखें तो और भी आपको यहाँ पे चीज़ें पॉजिटिव दिख रही हैं। जो दिख रही हैं कि जो ट्रेडेड वॉल्यूम है वो तो तिरपन लाख पचहत्तर हजार पाँच सौ इकतीस शेयर्स की है, लेकिन उसमें से जो डिलीवरी हुई है वो हुई है चौंतीस लाख तिरासी हजार five hundred fifty nine shares की। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि लगभग पैंसठ परसेंट, सिक्सटी फाइव परसेंट तक की इसमें डिलीवरी मिल रही है। तो फ्रेंड्स, अगर 65 परसेंट की डिलीवरी मिल रही है SPICEJET में, तो कहीं ना कहीं निवेशकों का नजरिया इसके ऊपर बुलिश है और बाइंग क्वांटिटी जो यहाँ पे खड़ी है वो ये बता रही है कि आने वाले दिनों में इसकी प्राइस में मजबूती रहने के संकेत हैं। लेकिन फाइनल किसी नतीजे पे पहुंचने से पहले इसकी एक बार प्राइस मूवमेंट को देख लिया जाए इसकी प्राइस चार्ट पर, तो यहाँ यह देखेंगे कि ये इस साल की ही बात है जब 2 जनवरी था और 2 जनवरी को ये हाई बना रहा था लगभग एक सौ सत्रह रुपये की, और वहां से इसमें लगातार गिरावट आती है और 25 मार्च को ये नीचे आकर के तीस रुपये पैंसठ पैसे पे ट्रेड करता है। फिर यहाँ से हम देख रहे हैं कि यहाँ से अच्छी इसमें ग्रोथ होती है, ग्रोथ होकर के ये पहुंचता है फोर्टी नाइन रुपीज़ के आसपास, लेकिन फिर उसके बाद इसमें करेक्शन आ जाता है, या हो सकता है कि जिन्होंने निचले स्तरों पे माल को खरीदा हो उन्होंने बेच करके अपनी मुनाफा वसूली कर ली हो। लेकिन एक चीज यहाँ देखने में आता है कि फाइनली ये 43, 44 से लेकर के और 40 के आसपास कंसोलिडेट होते रहा है पिछले करीब करीब एक महीने से। मैंने इस पे एक वीडियो बनाया था 4 दिन पहले, लगभग 31 मई को वीडियो था, जिसमें मैंने आप लोगों को एक जस्ट लाइक एग्जाम्पल के रूप में एडवाइस किया था कि एक सौ सत्तावन रुपये का शेयर मात्र तैंतालीस रुपये में मिल रही है, वो भी SPICEJET अपने फील्ड की लीडर कंपनियों में से है। जैसा कि आपको पता है कि अपने देश के अंदर मुश्किल से 3 या 4 जो उड़ान कंपनियां बची हुई हैं उसमें से SPICEJET का अच्छा खासा शेयर है अपने यात्रियों को ढोने के प्रति या अपने ग्राहकों को सेवा देने के प्रति। तो फ्रेंड्स, फिर से एक बार हम आगे प्राइस मूवमेंट को देखने के लिए, तो यहाँ चीज़ों को देखने से पहले सबसे पहले आरएसआई की स्थिति को अगर देखें तो आरएसआई का जो वैल्यू निकल के आ रहा है वह 52 निकल के आ रहा है, और अगर एमएसीडी को देखें तो एमएसीडी भी लगभग अपनी बुलिशनेस का ही संकेत दे रहा है। तो आपने ऑर्डर बुक पर पेंडिंग बाई क्वांटिटी को भी देख ली, और आपने आरएसआई को भी देख ली, आपने एमएसीडी को भी देख लिया, आपने प्राइस के कैंडल की मूवमेंट को भी देख ली। तो फ्रेंड्स, अब इसमें ये लग रहा है कि इसमें आने वाले दिनों में बुलिशनेस बनी रहने की 99% गुंजाइश है। अब इसके बाद इसका पहला टारगेट जो आ रहा है वो आ रहा है इसके 50 दिनों की ईएमए जो 48 के ऊपर है। तो यहाँ से चेंज करता हुआ दिख रहा है। कल की जो ट्रेडिंग सेशन होगी वो इसके लिए बहुत क्रूशियल होगी, क्योंकि एक बार जा करके ये 49 48 के पास से रिजेक्ट होके आ चुका है 13 अप्रैल को। तो इसलिए मैं बोल रहा हूं कि ये प्राइस क्रूशियल होने वाली है। यहां से अगर ऊपर की ओर जाता है और अगर सिग्निफिकेंटली अपने 50 डेज के ईएमए को पार कर लेता है तो नेक्स्ट जो इसकी टारगेट होगी वो होगी 100 दिनों की ईएमए जो इकसठ रुपये से ऊपर निकल के आ रही है। और फिर पचास रुपये के ऊपर जब एक बार ये चला जाएगा तो फिर पचास रुपये के ऊपर इसको एक मजबूत साइकोलॉजिकल सपोर्ट मिल जाएगा, तो वहां आप इसको एक अपना बेस लेवल पकड़ के चल सकते हैं और फिफ्टी रुपीज़ को लेके आप एक बार अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हैं और उसके ऊपरी स्तरों पर इसमें आप प्ले कर सकते हैं, इसके ऊपरी स्तरों पर आप इसमें निवेशित रह सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी जैसे मैंने अपने एक वीडियो की रेफरेंस दिखाई कि अगर उस प्राइस पे या उससे निचले स्तरों पे किसी ने भी बाइंग की होगी तो यहाँ अच्छा खासा उससे 15-20% का मुनाफा मिल चुका है। तो फ्रेंड्स, इन्हीं सारी चीज़ों को देख करके, इन्हीं सारी इन्फॉर्मेशन के आधार पर एक आप अपनी स्टडी करें, रिसर्च करें और तभी कोई निवेश संबंधी निर्णय लें। और अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन प्रेस करना ना भूलें ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। जय हिंद, जय भारत।